Oh हेलो उसलो आज यम बनाने जाना है कोपते उसके लिए हमने लिए cocoa उसके लिएस नमक एकालेशा लाल मिर्च एक चमाली शुकल है लाल मिर्च अजिन और यह उसका दनिए एक चमाल गरामसाला आदा चमाल यह हमने लिए 500G यह हमने लिए बेशन हम बच्रक्न काने तो चलिए फ्रेंस बनाहा शुरू करते हैं कौपते हैं इसके लिए हम सबस्याद हम डालेंगे मूली पांच शे मूली है कसीवी जो हमने कस के कस लिया है और कसने के बार इसमें थोड़ा सा नमक डाल की हमने इसको निचोड लिया है अब इसमें डालेंगे दो कटोरी बेसन जालेंगे चमश लाल मिर्च पिसीवी जालेंगे एक चमश नमक पिसावा अब डालेंगे इसमें चमश सूखा दनिया जालेंगे अध़ गरम मसाला अब इन सब को जो हैं मिक्स कर लेंगे हम सब चीजों को मिक्स कर लेते हैं अब हमने जो है यह डो बना के तियार कर लिया है देखिए डो बनने के बाद कुछ ऐसा दिखाय दे रहा है हम थोड़ा सा इसमें सूखा बेसन रखेंगे थोड़ा सा अझाल तक्याल मिक्सर से कॉप्टे बना सके अब हम थोड़ा सा मिक्सर हाथ पे लेंगे थोड़ा सा सूखा आटा उस पे लगाएंगे और उसे गोल गोल बना के तियार करेंगे ऐसे हम दूसरा बनाएंगे थोड़ा सा मिक्सर हम हाथ पे लेंगे उस पे सूखा बेजन लगाएंगे और गोल गोल बना के कौपते को तियार कर लेंगे ऐसे हम बना की तियार करेंगे देखिए गोल्ड शेप में हमें कोपता बना की तियार करना है ऐसे हम सारे कोपते बना की तियार कर लेंगे तियार कर लिए है देखिए मैं आपको तिखा रहती हूं में सारे कोपते बना हैं गोल गोल्ड और हम तेल कर दिया अब इसमें कोपते को फ्राइब करना श्टार्ट करेंगे हम कोपते इसमें डाल देंगे और हम इसको लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे हमने गास का फ्लेम लो कर दिया है जलानी आएगा है कि मैं को प्लटके देख लेगे एक तब से हमारे को प्लटके देख लेगे तब तक आपको इनको फ्राई करना है जब दिखके गॉल्डन ना हो जाए लिए अच्छे से गॉल्डन हो चुक्के है और हमने अच्छे से को फ्राई कर लिया हम इनको निकाल लेंगे हमने अच्छे को प्लटके निकाल लिया है हमने अच्छे से प्राई कर लिया है हम सारे कोप्ते अच्छे से प्राई कर लिया है और हम सब्ची बनाना स्टार्ट करते हैं हम स्टार्ट करते हैं कॉप्ते ही सब्ची बनाना इसके लिए हमने कोप्ते लिया है प्राई कर लिया यह में हमारे पास है हल्दी एक चमच जीडा आदा चमच पसीवी लाल मिर्च एक चमच किचन गींग आदा चमच नमक एक चमच यहां अपने स्वायद अनुसार भी डाल सकते हैं यह हमने डाल लिया है पिसीवी मिर्च दो चम्मच अद्रक लसन प्याज चीरे का पेस्ट आदा चम्चा एक कटीवी प्याज तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबजी बनाना यह हमने कड़ाई में टेल गरम कर लिया है और हम इसमें डालेंगे आदा चम्मच जीरा तो हम जीरे को भूने देते हैं और मिडालेंगे प्याज प्याज एक कटीवी प्याज इसे हमने बारीक काट लिया है इसके सला रहेंगे प्याज को हलका कुनारा होने तक बूनेंगे तक हमारी प्याज गॉल्डन होती तक हम इसको बून लेंगे बूने प्याज होती है जीन जोह रोल तुम्निंट को है कि हमारे सभ्षाद कर दालत है अद्धव लसन प्याज स़वरी छी एक गॉल्डन था अधर समय जहीं है लिखतर मे कर ददा तो सीलिग मदाल दाले लग्याई मिर्च नमक नमक लाल मिर्च पिसीवी एक चम्मच हल्री आधा चम्मच किचन किंग कि इन सब को मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा पानी आड़ कर देंगे ताकि हमारा मसाला जो है वो भूखे नहीं अब इसब को अच्छी से चला देंगे है कि अगे अच्छा आइक मतले को अच्छा टका कि हमारा मसाला अच्छा फूंचा याइज आएट इस देखें मुखाए नचा आपने पांच मिंते अजी जाय से जाना है तो कश्क्छा एपो मुखाहरा आपच्छा आज्टेससा काप साफ़ हो ज़िए जब जाए है कि अब करें तो यह सुंगी अब चाप के में अब क्या लिए चाप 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 अब करें तो प्यूप्के लिए लिए ज़ें लोगने प्रशोनिकी अब शुआ अब टोवलेज़ाए। पाई मिट्दल के देगें अब में डालेंगे पानी दो गिलास पाई याड़ करेंगे इस केंदर हम कि दो गिलास के गरीब हम पानी डाल देंगे हम इन सबको मिक्स कर देंगे पानी को भी आद अगिलास पानी इसमें और एड़ कर देंगे अब यह सबको हम 10 मिट के लिए दालेंगे हमें 10 मिट के बाद इखाती हूं आपको देखिए हमाई सब्जी अब जो है 10 मिट के बाद बनके तियार हो गई है और हमाई सब्जी बनने क्या इतनी अच्छी और इतनी टेस्टी लग रहे हैं देखिए सब्जी को सर्फ कर लेते हैं देखिए फ्रेंस अब हमने सब्जी को तियार कर लिया है देखिए सब्जी बनने के बाद कितनी टेस्टी और यमी लग रही है और दिखने में भी काफी कलरफुल लग रही है अगर आपको हमाई रासी पे अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट और शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग